So Hello Curious Universe, Welcome to my channel, Facts Away Let's start Fact No.1, Bluetooth Technology का नाम 10th Century के एक राजा Harald Bluetooth के नाम से रखा गया है, जिन्होंने डेन्मार्क और नौर्वे को उनाइटेड किया था, जिस तरह से ये wireless technology दो डिवाइसेस को उनाइटेड करता है Fact No.2, Louisiana State University के Tiger Stadium में 8 October 1988 को Louisiana State University और Urban University के बीच पॉलेज फुटबॉल का जो फाइनल खेला गया था, उसे अर्थक्विक गेम के नाम से जाना जाता है क्योंकि 79,431 दर्शकों के बीच खेले गए उस फाइनल गेम में उन लोगों का रियक्षन स्टेडियम से 1000 फिट की दूरी पर सिस्मो ग्राफ दुआरा एस अर्थक्विक रेजिस्टर किया गया था जापान और स्कोट्लेंड में कुछ जगाहों पर आम स्टीट लाइट्स के बदले ब्लू स्टीट लाइट्स लगाये गये हैं इसके बाद उन जगाहों पर ट्राइम रेट्स और सुसाइड रेट्स में काफी गिरावट नोटिस किया गया है फैक्ट नमर फाइब अगर आप एमस्टरेम में मर जाते हो और आपका कोई परिवार या फिर दोस्ट आपका अंतिम संस्कार करने के लिए या फिर शोक मनाने के लिए नहीं होता है तो वहाँ पे एक कवी आपके लिए एक कवीता लिखेगा और आपके अंतिम संस्कार पर वो इस कवीता को परके सुनाएगा फेक्ट नबर सिक्स रुबिक्स क्यूब को फास्टस टाइम में सुल्फ़ करने का वौड रेकॉर्ड है 4.22 seconds का जिसे 2018 में बनाया गया था लेकिन अर्नो रुबिक जो रुबिक्स क्यूब के creator है उनको अपना पहला रुबिक्स क्यूब सॉल्फ करने में एक महीने का वक्त लगा था फैक नमज 7 न्यू डेली में शुलव इंटरनेशनल म्यूजियम ओफ टॉलेट्स नाम के एक म्यूजियम है जहां टॉलेट्स का एक कलेक्शन है जो 2500 बीसी से लेकर अब तक टॉलेट्स के एवलिउशन को दरशाता है इस म्यूजियम में डिफरेंट कंट्रीस के एंशन टाइम के टॉलेट्स है आपको शायद लग सकता है ब्रेट का एक छोटा सा टुकड़ा कबूतरों को खाने के लिए देना एक नाइस जोग होगा लेकिन अगर आप सेन फ्रांसिस्कों में ऐसा करेंगे तो शायद आप बहुत बड़े मुसीबत में पर सकते हों क्योंकि सेन फ्रांसिस्कों में सरक के किनारे कबूतरों को खाना देना इलीगल है अपने बॉड़ी पर टैटूस बनाना तो बहुत लोगों को पसंद है लेकिन किया आप जानते हैं हार्ड कोर बॉड़ी आर्ट फैंस अपने आईबॉल्स में भी टैटूस बनाते हैं वो लोग अपने आखों को डिफ्रेंट कलर कराते हैं और अपने आखों में डिफ्रेंट डिजाइन्स भी बनाते हैं फैक्ट नमर टेन स्विजर लेंड में अपने घर में एक गिनीपिक को पालना illegal होता है गिनीपिक्स एक social animal होते हैं और वो अपने साथ अन्य गिनीपिक्स की companionship को prefer करते हैं इसलिए स्विजर लेंड में अपने घर में एक गिनीपिक को पालना illegal होता है अगर आपके दो गिनी पिक्स में से एक का मौत हो जाता है तो स्विजरलेंड में आप एक और अन्य गिनी पिक को रेंट में ले सकते हैं जिससे आपका रिमेनी गिनी पिक को कमपने मिलेगा Fact No. 11 कुछ लोगों को एक Psychological Disorder होता है जिसका नाम है Boanthropy इस Disorder में लोगों को एक काव है और वो लोग एक काव की तरह ही रहना और Behave करना पसंद करते हैं वो लोग एक काव की तरह ही घास खाते हैं और फिल्ड में यहाँ वहाँ सो जाते हैं I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही और अमेजिंग फेक्ट्स के साथ तब तक के लिए गुडबाई